हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बात करेंगे ncf 2005 की। देखिए इसके ऊपर डिटेल में मैंने वीडियो बनाई हुई है, अगर आप लोगों ने जा नहीं देखी तो उसको जाकर देख लीजिए। जो Ctet के अंदर आपकी पेडागोजी पूछी जाती है वो सारी की सारी सोल्व किस तरीके से की जाती है वो तरीका आपको उस वीडियो से पता चल जाएगा। लेकिन, लेकिन आज की वीडियो में मैंने ncf 2005 से रिलेटेड वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर लिए जो आपके सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, लाइक आपका Ctet हो, चाहे आपका कोई टेट का एग्जाम हो, चाहे आपकी टीचिंग वैकेंसी हो। तो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है। टॉपिक नंबर 16 है। मैंने आपको कहा हुआ है जो भी आपका Ctet और टेट का सिलेबस है वो मैं महत्वपूर्ण टॉपिक के माध्यम से आपको अपने यूट्यूब चैनल पर करा रहा हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि सारा सिलेबस आपको मैं अपने यूट्यूब चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए देख लेते हैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो NCF से संबंधित आपके पूछे जाते हैं, और साथ ही आप लोग भी आंसर देने की कोशिश करना और जो आंसर आपका गलत हो उस क्वेश्चन को आप लिख लेना ताकि आपका पक्का हो सके ncf 2005 का। चलिए पढ़िए, पढ़ते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा ncf 2005 के अकॉर्डिंग शिक्षक की भूमिका क्या है। देखिए ये इतना महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर अगर मैं कहूँ तो आपका यही होगा, क्योंकि ये ऐसा क्वेश्चन है जो आपके Ctet, Uptet, Mptet, REET, D triple S B सभी तरीके की टीचिंग एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए जो इसका सही आंसर है आपका, सही आंसर है इसमें आपका जो शिक्षक की भूमिका होती है तो होती है एक फैसिलिटेटर के रूप में, एक सुविधादाता के रूप में है। इसका हिंदी के अंदर एक और नाम है, उसको चाहे आप लोग लिख सकते हो, वरना इंग्लिश के अंदर तो आपका ये दिया ही हुआ है सुगमकर्ता की, ये आपका हिंदी के अंदर दूसरा नाम है। ठीक है, तो शिक्षक की भूमिका कैसी होती है ncf 2005 के अकॉर्डिंग, एक सुविधादाता की यानी फैसिलिटेटर की, जो बच्चों को सुविधाएं देता है, जो बच्चों के हित में काम करता है, जो सारी चीजें जो इंप्लीमेंट करता है बच्चे के इर्द इर्द गिर्द करता है। ठीक है, सेंटर में बच्चों को मानता है। तो पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि ncf 2005 के अकॉर्डिंग गणित शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है। अब देखो ये इस टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में 3 नंबर का आएगा। अब कहोगे सर क्वेश्चन एक और नंबर एटलीस्ट 3 नंबर का क्यों बता रहे हो? देखो जो आपके Ctet में चाहे आपका गणित का उद्देश्य पूछ लेगा, चाहे आपका पर्यावरण अध्ययन यानी आपका ईवीएस का उद्देश्य पूछ लेगा, चाहे आपका कोई लैंग्वेज का पूछ लेगा लाइक आपका हिंदी का पूछ लेगा, या आपका सोशल साइंस का पूछ लेगा, या फिर आपका साइंस यानी कि विज्ञान का पूछ लेगा। लेकिन एक नंबर का आपके सभी सब्जेक्ट में आपका ऑब्जेक्टिव यानी उद्देश्य जरूर पूछा जाता है। तो देखिए जितने भी सब्जेक्ट है उसमें एक एक नंबर का उद्देश्य आएगा तो आपके कितने नंबर बन गए। ठीक है, देखिए जो गणित का उद्देश्य है आपका ncf 2005 के अकॉर्डिंग वो है आपका कि बच्चे में तार्किक चिंतन तथा समस्या समाधान योग्यता का विकास करना, ये आपका उद्देश्य होता है मैथ्स का। ठीक है, आंसर इसमें आपका थर्ड से हो जाएगा। बच्चा जितना अधिक तार्किक चिंतन करेगा और समस्या समाधान की योग्यता कैपेबिलिटी उसके अंदर डेवलपमेंट होगी उतना ही बच्चे के लिए अच्छा रहेगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। अब देखिए जैसे उस पर मैंने कहा था कि ये क्वेश्चन आपको 3 नंबर कराएगा, ये वाला ऑप्शन आपको 5 नंबर कराएगा। क्या होगा सर क्यों इतनी लंबी लंबी आप लोग फेंक रहे हो? देखो मैं बताता हूं कैसे कराएगा। देखो पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं कि ncf 2005 फाइव के आधारभूत सिद्धांतों में निम्नलिखित में से कौन सा भाग सम्मिलित नहीं है। देखो मैंने वीडियो के अंदर क्या बताया था, पिछली वीडियो में जो सिद्धांत बताए थे, पांच तरीके के आपको सिद्धांत बताए थे, ठीक है। उसमें जो आपका आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा पहला, ये आपका सिद्धांत नहीं है, लेकिन हमारे लिए बाकी के सिद्धांत जानना जरूरी है। रटने को महत्व न प्रदान न करना, यह आपका महत्वपूर्ण सिद्धांत है कि पढ़ाई को रटंत प्रणाली से यानी रोड सिस्टम से मुक्त किया जाए। पुस्तकों के इतर ज्ञान प्राप्त करना, यानी जो आपका पाठ्यचर्या है, करिकुलम है, वो पाठ्य पुस्तक केंद्रित ना हो, यानी पुस्तकों के अलावा भी ज्ञान इधर से प्राप्त किया जाए दूसरी चीजों से। ज्ञान को वास्तविक जीवन से जोड़ा जाए, यानी जो ज्ञान स्कूल में दिया जा रहा है उस स्कूल के अंदर दिया जाने वाले ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ा जाए या बच्चे के वास्तविक जीवन से जोड़ा जाए। ये तीन आपके सिद्धांत बता दिए, एक एक नंबर का सिद्धांत आपके सीटेट में जरूर आता है। टोटल कितने थे? पांच, तीन मैंने आपको बता दिए। अब जो बाकी बचे उनको भी आप चाहे तो लिख सकते हो। एक था इसमें आपको इसे लिख लीजिए, मैं लिख देता हूं ताकि आपकी आसानी हो जाए, कि विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा जो होती है उसको विभिन्न प्रकार की गतिविधियों से जोड़ा जाए, ठीक है। ये हो गया आपका चौथा सिद्धांत। और जहां भी आपको ऑप्शन में दिख जाए सीटेट के अंदर कि विभिन्न गतिविधियां, जिस ऑप्शन में आंख बंद करके आंसर लगा देना, आपका सही हो जाएगा। लास्ट कौन सा बच गया? पांचवा, वो बच गया आपका कि जो स्टूडेंट होते हैं उनको आस्थावान विद्यार्थी तैयार किया जाए राष्ट्र के प्रति, ठीक है। आस्थावान स्टूडेंट्स लिख लो कि राष्ट्रीय मूल्यों के प्रति आस्थावान विद्यार्थी तैयार किया जाए, यह आपका पांचवा सिद्धांत है। देखो ये एक, दो, तीन, चार और पांच, ये पांच सिद्धांत एक एक नंबर के आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं सीटेट के एग्जाम में, और कई कई बार देखा गया इन्हीं सिद्धांतों में से आपके आठ सात नौ नंबर तक भी आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। इसलिए इतने महत्वपूर्ण आपके लिए सिद्धांत करने। आंसर इसमें थर्ड से हो जाएगा क्योंकि क्वेश्चन पूछा था नहीं है, लेकिन बाकी सिद्धांत को अच्छे तरीके से कर लेना जो मैंने आपको वीडियो के अंदर बताए है। अब अगला देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन आपको कि ncf 2005 के अकॉर्डिंग निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन यानी ईवीएस की विषय वस्तु थीम है। अब देखो मैंने ईवीएस के अंदर आपको बताया हुआ है जो इसकी थीम दी हुई है, टोटल कितनी थीम दी है एनसीएफ ने, टोटल छह दी है। उसमें से एक तो हो गई आपकी फूड, ठीक है, उसके अलावा दूसरी लिख सकते हो, दूसरी होगी आपकी वाटर यानी कि आपका जल, तीसरी होगी आपकी शेल्टर यानी कि आपका आवास, चौथी हो जाएगी आपकी ट्रेवल यानी कि आपकी यात्रा, ठीक है, पांचवी हो जाएगी फैमिली एंड फ्रेंड्स, ये होगी आपकी पांचवी फैमिली एंड फ्रेंड्स। इन्हीं में से कोई एक टाइप के आपके एग्जाम में जरूर पूछी जाती है, कभी-कभी सारी भी पूछ लेता है। और लास्ट बची आपकी how we makes things, ठीक है, how we make things कि हम चीजें कैसे बनाते हैं। तो ये टोटल छह थीम आपकी दी हुई है, भोजन, पानी और आपका आवास, यात्रा, फैमिली और फ्रेंड्स और how we make things. ये छह थीम आपके एनसीएफ ने दी हुई है, बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि ncf 2005 की संस्तुतियों के अनुसार कक्षा एक और कक्षा दो के विद्यार्थियों के लिए मूल्यांकन का तरीका होना चाहिए। तो देखिए क्लास फर्स्ट और क्लास सेकंड के लिए अगर इवैल्यूएशन का जो मेथड होना चाहिए तो वो मेथड कभी लिखित या आपका मौखिक नहीं होगा, ठीक है, वो होगा आपके परीक्षण के आधार पर, यानी ऑब्जर्वेशन के बेस पर, यानी ऑब्जर्व करके। तो आंसर इसमें आपका जो सही हो जाएगा फोर सही हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके एनसीएफ से रिलेटेड मैंने लिए हुए हैं। अगर ये वाला क्वेश्चन देखते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अकॉर्डिंग अधिगम यानी जो लर्निंग होती है अपने स्वभाव में डैश और डैश है, तो आपको बताना क्या आएगा। देखो बहुत महत्वपूर्ण, सीटेट में बहुत बार रिपीट हुआ है ये वाला क्वेश्चन। यहाँ पर पूछा है कि जो अधिगम होता है यानी जो लर्निंग होती है वो अपने स्वभाव में एक होती है आपकी सक्रिय यानी एक्टिव होती है। देखो जब हम सीखते हैं तो सीखने के लिए एक्टिव होना जरूरी है, चाहे आप लोग सीखोगे तो आपको एक्टिव होना पड़ेगा, चाहे अगर मैं जैसे टीचर हूं तो मुझे भी एक्टिव होना पड़ेगा। अगर हम दोनों में से कोई भी एक्टिव नहीं हुआ तो आप लोग सीख पाओगे? नहीं सीख पाओगे। तो पहली चीज होगी आपकी एक्टिव, पैसिव कभी नहीं हो सकता, ठीक है। पैसिव को तो देखते हैं आप गलत काट देना। उसके अलावा दूसरी चीज होती है आपकी सोशल यानी सामाजिक। देखो हम अधिगम कैसे करते हैं, चीजें किससे सीखते हैं, अपने समाज से सीखते हैं, अपनी सोसाइटी से इंटरेक्ट करके सीखते हैं, ठीक है। जैसे सोसाइटी के अंदर हमारा घर, परिवार, पास पड़ोस ये सब आ जाएगा, तो उन सब चीजें सीखते हैं। तो आंसर जो इसमें आपका सही हो जाएगा आपका सेकंड से हो जाएगा कि सक्रिय और सामाजिक अपने स्वभाव में अधिगम। चलिए अब देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है ncf 2005 ने अपनी समझ किससे प्राप्त की है? तो देखिए वो प्राप्त किया आपकी रचनावाद से, आंसर हो जाएगा इसमें आपका फोर्थ, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सेम ऐसे ही पूछा गया है रचनावाद वाला, कुछ नहीं है इसके अंदर। अगला क्वेश्चन आपका कि ncf 2005 के अकॉर्डिंग गलतियां यानी जो एरर्स होती है, इसको एक और नाम लिख लीजिए आप त्रुटि, एक और नाम बोलता है इसका त्रुटि या फिर एरर्स। जो त्रुटियां होती है यानी एरर्स होती है इस कारण महत्वपूर्ण होती है। तो देखिए एक बात तो आपको समझ में आ गई कि एनसीएफ ने क्या काम का है कि जो बच्चा गलतियां करता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। अब महत्वपूर्ण क्यों होती है? क्योंकि यह बच्चे के विचार को अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधानों को पहचानने में सहायता करती है। भाई एक बात बताओ, अगर आपको यही नहीं पता चलेगा बच्चे ने क्या गलतियां की है तो आप उसका समाधान कर पाओगे? जब आप बच्चों की गलतियों का पता लगाओगे उसके बाद ही तो अपनी टीचिंग मेथड्स या कुछ टीएलएम वगैरह का यूज करके इस समस्या का समाधान करोगे, उसको चीजें सिखा पाओगे। तो जो आपकी एरर्स होती है बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। आंसर इसमें आपका हो जाएगा थर्ड सही हो जाएगा, ठीक है। और आपका एरर से संबंधित एक नंबर का क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है आपके सीटेट के एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि ncf 2005 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए जो इसका सही आंसर है वो है आपका सेकंड, कि यह एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया गया एक दस्तावेज है जो भारत की विद्यालय शिक्षा के संबंध में संस्तुतियां प्रस्तुत करता है। आंसर सेकंड से हो जाएगा। ये चीज मैंने आपको वीडियो में बताई भी थी। तो फ्रेंड्स एनसीएफ से रिलेटेड जितने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर थे आज की वीडियो के अंदर मैंने इंक्लूड कर दिए।
नेक्स्ट वीडियो टॉपिक सत्रह में किसी और दूसरे टॉपिक के साथ आऊंगा जो आपके पेपर में आएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपका एनसीएफ मैंने डिटेल में भी आपको बता दिया इससे पहले वाली वीडियो में, उसको देख लेना जाके। और आज मैंने आपके लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी करा दिए जो एनसीएफ से रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.